नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये क्वेश्चंस होंगे बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसका नाम है Colourful World। हालांकि जो टॉपिक है उसका नाम human and the colourful world है, लेकिन आपको पता होगा क्योंकि टर्म वन सिलेबस में ह्यूमन आई को डिलीट कर दिया था, सिर्फ Colourful World के यहाँ पे हम लोग ने क्वेश्चंस लिए हैं। तो जो क्वेश्चंस होंगे वो एमसीक्यू बेस्ड भी हैं, असर्शन रीजनिंग भी हैं, और ये हमारा पार्ट थ्री है। इससे पहले दो पार्ट हम लोग रिलीज़ कर चुके हैं, वीडियो प्रोवाइड कर चुके हैं, तो उसको भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है अ प्रिज्म कॉजेज, प्रिज्म क्या कॉज करता है? तो ए ऑप्शन दिया गया है ओनली डिस्पर्जन, बी ऑप्शन दिया गया है deviation and dispersion, C option दिया गया है neither deviation nor dispersion, and D option is only deviation. तो देखिए जो प्रिज्म होता है वो डिस्पर्जन तो कॉज करता ही करता है। डिस्पर्जन का मतलब होता है splitting of white light into seven colours, तो ये तो कॉज करेगा ही करेगा, और उसके साथ ही साथ लाइट डेविएट भी करती है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा, means both deviation and dispersion occurs in glass prism. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है। इसमें कहा गया the splitting of white light. अब देखिए यहाँ पे क्या है, वाइट लाइट स्प्लिट कर रही है into different colours on passing through a prism is called. तो इस प्रोसेस को, इस फिनोमेना को क्या कहेंगे? स्प्लिटिंग ऑफ वाइट लाइट के फिनोमेना को क्या कहा जाता है? This is called dispersion of light. तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए dispersive power of a medium. अब देखिए आपको बताना है जो डिस्पर्सिव पावर होगी किसी मीडियम की वो ग्रेटेस्ट या लेस्ट, लीस्ट किसकी होगी। तो greatest for red light dispersive power, second दिया गया least for red light, third दिया गया least for yellow light, D option दिया गया सेम फॉर ऑल कलर्स। तो इस चीज़ को आप समझिए, सबसे पहले डिस्पर्जन सबसे ज़्यादा किसका होता है, ठीक है, मतलब अगर डेविएशन देखा जाए सबसे ज़्यादा डेविएशन किस लाइट का होगा, जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी, और सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है, वॉयलेट की होती है। और डेविएशन सबसे कम किसका होगा, जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी, और ये किसकी होती है, रेड की होती है। ठीक है, और जो डेविएशन होता है that is directly proportional to dispersive power, मतलब जितना ज़्यादा डेविएशन है उतना ही ज़्यादा डिस्पर्जन भी होगा। तो जो लीस्ट होगा वो किसका होगा, रेड का होगा। ये याद रखिए, मैक्सिमम किसका था, मैक्सिमम था वॉयलेट का, लीस्ट किसका था, लीस्ट था रेड का। तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें कहा गया है a beam of white light when passes through a glass prism. देखिए एक बीम है वाइट लाइट की और उसको कहाँ पास किया गया है, ग्लास प्रिज्म में पास किया गया है। अ स्पेक्ट्रम is observed, आपको पता होगा स्पेक्ट्रम बनता है, सेवन कलर्स का एक बैंड बनता है। But when the same beam of light passes through hollow prism, अब देखिए जब उसको हॉलो प्रिज्म हम लोग ने ले लिया, अभी तक प्रिज्म कैसा था, बिल्कुल सॉलिड प्रिज्म था, अब हम लोग ने हॉलो ले लिया, तब क्या होगा, स्पेक्ट्रम सेम बनेगा, गलत है, there is no spectrum. तो बी ऑप्शन, ये जो बी ऑप्शन है इसको सी लिख दिया गलती से, यही ऑप्शन इसका सही है, मतलब यहाँ पर स्पेक्ट्रम नहीं बनता है। तो ये जो बी ऑप्शन है, जो सी लिख गया है, वही ऑप्शन इसका सही है। ठीक है, स्पेक्ट्रम बिकम्स ब्राइटर गलत है, colours of spectrum is reverse ये भी गलत है, तो इसका सी बी ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question is question number five. Question five देखिए, इसमें कहा गया when white light enters a prism.
यहाँ पे देखिए कहा गया है जो वाइट लाइट है वो किधर एंटर कर रही है, एक प्रिज्म में एंटर कर रही है। It gets split into constituent colours, तो ये स्प्लिट हो जाती है अपने कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में। ये किस वजह से स्प्लिट होती है पूछा गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है different refractive index for different wavelength of each colour, तो यही जो ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है। तो देखिए अलग अलग कलर होते हैं आपको पता होगा, और अलग अलग कलर की वेवलेंथ अलग अलग होगी, इस वजह से जब वो अंदर प्रिज्म के जाती हैं तो उनकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी क्या हो जाती है, बदल जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए कहा गया refraction of light by the earth atmosphere due to variation in density. अब देखिए लाइट आपको पता होगा रिफ्रैक्शन एटमॉस्फेयर में भी होता है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में भी रिफ्रैक्शन होता है। किस वजह से होता है? क्योंकि जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे, अर्थ के जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर देखा जाए, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाती है, घटती है, कम होती आती है। ठीक है, और क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो रही है तो हम लोग क्या कहेंगे कि वहाँ पर कौन सा फिनोमेना चल रहा है, तो वहाँ पर जो चल रहा है that is called atmospheric refraction. तो ए ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए क्या कहा गया, द डिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अब यहाँ पे फिर से डिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की बात करी गई है by minute particles and molecules of the atmosphere. तो माइन्यूट पार्टिकल जो हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं एटमॉस्फेयर के, इनसे जो लाइट का डिफ्लेक्शन होता है इस फिनोमेना को कहा जाता है डिस्पर्जन। गलत है, ए ऑप्शन गलत है। बी ऑप्शन दिया गया स्कैटरिंग, तो स्कैटरिंग ऑप्शन इज करेक्ट. तो इसका बी ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो B option is correct of question number seven, इसका बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया क्वेश्चन नंबर एट है, one can not see through fog. अब देखिए फॉग आपने देखा होगा, कोहरा जिसको कहते हैं, कोहरे से हम लोग देख नहीं सकते, कोहरे में नहीं देख पाते। क्यों नहीं देख पाते? ए ऑप्शन दिया गया refractive index of fog is very high, गलत है। फॉग एब्जॉर्ब्स लाइट, गलत है। सेकंड थर्ड दिया गया light suffers total inter reflection at droplets, ये भी गलत है। डी ऑप्शन दिया गया light is scattered by droplets, ये ऑप्शन सही है। ठीक है, लाइट स्कैटर हो जाती है ड्रॉपलेट की वजह से, ड्रॉपलेट्स बहुत छोटे होते हैं फॉग में, ठीक है, जिसकी वजह से लाइट स्कैटर हो जाती है और हम लोग फॉग में नहीं देख सकते। तो इसका डी ऑप्शन जो होगा वो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। नाइन्थ में कहा गया the stars appear to be shifted from their actual position. देखिए जो स्टार्स होते हैं वो एक्चुअल पोजीशन से थोड़ा बहुत शिफ्टेड होते हैं। अब ये बताना है किस फिनोमेना की वजह से होता है। तो A option is diffraction of light, diffraction से क्या स्टार शिफ्टेड दिखाई पड़ेंगे, गलत है। स्कैटरिंग की वजह से भी नहीं दिखते, ये दिखाई पड़ते हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। ठीक है, तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, दैट इज रिफ्रैक्शन और we can say atmospheric refraction of light. Next question, question number ten देखिए, the colour least scattered by fog. अब देखिए कौन सा ऐसी लाइट का कलर होगा जो लीस्ट स्कैटर होगा। अब लीस्ट स्कैटरिंग किसकी होती है, तो उस लाइट की होती है जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होती है, रेड की होती है। तो यहाँ पे रेड जो है, रेड की स्कैटरिंग सबसे कम होगी, चाहे वो फॉग हो चाहे कुछ भी हो, रेड की वेवलेंथ सबसे कम होगी। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
Next question, question number 11 है, twinkling of stars is due to. अब आपको बताना है ट्विंकलिंग जो होती है स्टार्स की वो किस वजह से होती है। तो देखिए irregular emission of light from stars गलत है। क्या ऐसा हो सकता है कि स्टार्स पहले कम लाइट दे रहे हो फिर अचानक से तेज़ देने लग गए फिर कम हो गए, क्या इरेगुलर एमिशन ऑफ लाइट हो सकती है? तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती। तो इसमें ए ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत है। बी ऑप्शन में दिया गया वेदर चेंजेस, वेदर चेंजेस का भी यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, ठीक है। थर्ड दिया गया स्टार्स आर फार अवे, ये भी गलत है। फोर्थ ऑप्शन दिया गया refractive index of air in the given region goes on changing randomly, ये ऑप्शन जो है ये सही है। तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स के लिए याद रखिए अगर फिनोमेना पूछा जाए तो आप कहेंगे एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। याद रखिएगा atmospheric refraction is the phenomena which is involve in twinkling of stars. Next question, question number 12 देखिए। ट्वेल्थ में कहा गया सनलाइट कंटेन्स। अब सनलाइट आपको पता है एक वाइट लाइट है और सनलाइट में कितने कलर्स होते हैं, तो इसमें बैंड ऑफ 7 कलर्स होता है, ठीक है। तो सनलाइट में 7 कलर्स होते हैं। अगर आप प्रिज्म से सनलाइट को पास करते हैं तो आपको पता होगा कि 7 कलर्स हमको दिखाई पड़ते हैं, स्पेक्ट्रम हमको दिखाई पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, the effect of glass prism is only to separate the 7 colours of dash. तो 7 कलर्स किसके सेपरेट किए जाते हैं ग्लास प्रिज्म से? तो वाइट लाइट के 7 कलर्स को हम लोग सेपरेट करते हैं। लेकिन सेकंड ऑप्शन दिया गया लाइट फ्रॉम बल्ब, तो ये भी वाइट लाइट है, सनलाइट भी वाइट लाइट है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? All of the above is the correct answer. सारे ऑप्शंस आप पढ़ के जरूर आंसर दीजिएगा, सिर्फ ये नहीं कि पहला ऑप्शन पढ़ा और उस पर टिक लगा दिया, क्योंकि ये गलत हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 है, colour of scattered light depends upon. अब देखिए जो लाइट स्कैटर्ड होती है उसका कलर किस पे कौन डिसाइड करता है कि जो लाइट कौन सी लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर करेगी। Only on the size of scattering particle, यही ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट दिया गया on the only on the length of travelling light, तो ये गलत है, लेंथ ऑफ ट्रैवलिंग लाइट से कोई मतलब नहीं है। On the colour of incident light, ये भी गलत है। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो होगा साइज ऑफ स्कैटरिंग पार्टिकल। जो स्कैटरिंग पार्टिकल है उनके साइज पे डिपेंड करेगा कि कौन से कलर की लाइट स्कैटर करेगी। क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए क्या कहा जा रहा है। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, the colour at the top and the bottom of primary rainbow. तो देखिए प्राइमरी रेनबो अगर आप देखें तो उसमें we start होता है सबसे नीचे, V I B G Y O R, R सबसे ऊपर होता है, तो वी सबसे नीचे है, इसका मतलब violet is at the bottom most portion और रेड जो होगा वो टॉप मोस्ट पोर्शन पे होगा। तो रेड हो जाएगा टॉप पे, तो पहले आ जाएगा रेड और दूसरा हो जाएगा वॉयलेट जो कि बॉटम पोर्शन पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। इसमें कहा गया the transparent refracting material which is bounded by two plane refracting surface meet at an angle. अब देखिए दो रिफ्रैक्टिंग सरफेसेज हैं और दोनों एक एंगल से एक एंगल पे मिल रहे हैं, तो ये एंगल आपको पता है एंगल ऑफ प्रिज्म कहलाता है, ठीक है। तो ये प्रिज्म में ऐसा होगा, कॉन्वेक्स लेंस में नहीं होगा, ग्लास स्लैब में भी नहीं होगा, ये किस में होगा, दिस अकर्स इन प्रिज्म, ठीक है। और अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म होता तो ये एंगल कितना हो जाता, 60 डिग्री हो जाता।
Next is question number 17, at the traffic signals. तो ट्रैफिक सिग्नल में आपने देखा होगा रेड लाइट होती है, is use to stop due to reason that it can be seen from distance. तो क्यों रेड लाइट यूज़ करते हैं? क्योंकि रेड लाइट को हम लोग बहुत दूर से भी देख सकते हैं। लेकिन ऐसा होता क्यों है ये आपको बताना है। The phenomena is, the phenomena that is related to this is, कौन सा फिनोमेना रिलेटेड होता है इससे? रिफ्लेक्शन गलत है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट बिल्कुल सही होगा। क्यों स्कैटरिंग है? क्योंकि आपको पता है रेड जो है, रेड कलर जो लाइट होती है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी तो स्कैटरिंग क्या होगी उसकी सबसे कम होगी। अगर स्कैटरिंग सबसे कम है तो हम लोग रेड लाइट को ही यूज़ करेंगे और बहुत दूर तक वो ट्रेवल कर सकती है। ठीक है, तो इसमें जो बी ऑप्शन है that will be totally correct. Next question 18 है, a ray of light passing through a prism. अगर कोई भी रे ऑफ लाइट है और वो प्रिज्म से पास कर रही है तो क्या होगा? A bends towards its base, B remains parallel to its base, गलत है, बेंड्स अवे फ्रॉम नॉर्मल, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी रे ऑफ लाइट होती है वो हमेशा किधर बेंड करेगी? उसके, अ, प्रिज्म के बेस की तरफ बेंड करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 19 है। क्वेश्चन 19 में कहा गया which of the following is a natural phenomena which is caused by dispersion of sunlight in the sky. तो डिस्पर्जन ऑफ सनलाइट की बात करी गई है स्काई में, कौन सा नेचुरल फार्मूला डिस्पर्जन से होता है? Twinkling of stars atmospheric refraction से होता है। Star seem higher than they actually are, ये भी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन से होता है। एडवांस सनराइज डिले सनसेट, अगर ये देखा जाए तो ये भी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो पहले के तीन जो हैं ये किसकी वजह से होते हैं? एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन से होते हैं। लेकिन रेनबो का फॉर्मेशन अगर आप देखेंगे तो ये डिस्पर्जन ऑफ लाइट से होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 दिया गया है, इसमें देख लीजिए, when white light enters a glass prism, जो वाइट लाइट है जब वो ग्लास प्रिज्म में पास होती है, the colour which is deviated the least, तो लीस्ट कौन सा कलर डेविएट होगा? लीस्ट डेविएशन उसमें होता है जिस लाइट की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होती है? रेड की होती है, तो red will be the correct answer. तो ट्वेंटियथ का जो आंसर है that is option number D. Which of the following colour of light undergoes maximum deviation when passing through a glass prism. यहाँ पे देखिए पूछा गया मैक्सिमम डेविएशन किसका होगा, तो लीस्ट अभी हमने देखा किसका था, जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा थी। मैक्सिमम डेविएशन उसका होता है जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है, और वो कौन सा कलर है? वॉयलेट है। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। ट्वेंटी सेकेंड देखिए, which one of the following phenomena is example of scattering of light. अब आपको बताना है स्कैटरिंग ऑफ लाइट से रिलेटेड कौन सा फिनोमेना होगा। Bending of rod at the interface of air and water गलत है। ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स ये भी गलत है। टिंडल इफेक्ट इसमें सही आंसर होगा। टिंडल इफेक्ट आपने देखा होगा, जब भी लाइट को हम लोग कोलाइडल सोल्यूशन से पास करते हैं तो जो लाइट का पाथ होता है वो विजिबल दिखने लग जाता है, लाइट का पाथ, उसी को कहते हैं टिंडल इफेक्ट। ठीक है, twinkling of star atmospheric refraction से, मिराज जो होता है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से होता है।
क्वेश्चन नंबर 23 में देखिए कहा गया the scientist who was the first to use glass prism to obtain the spectrum of sunlight. तो जो स्पेक्ट्रम था सनलाइट का सबसे पहली बार किसने देखा था, सबसे पहली बार जो पता लगाया था वो किसने पता लगाया था, आइजैक न्यूटन ने पता लगाया था, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। और क्लास सेवन्थ में बच्चों को न्यूटन्स रिंग भी दिखाई जाती है तो उससे पता चल जाता है कि न्यूटन ने ही ये एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका फिलहाल सही आप लेके चलेंगे। Next is the rainbow is form due to, तो रेनबो का फॉर्मेशन किस वजह से होता है, तो अभी हमने आपको बताया सबसे पहला डिस्पर्जन तो होता ही होता है। डिस्पर्जन का मतलब होता है, अ, splitting of white light into band of seven colours. साथ ही साथ रिफ्रैक्शन भी होता है रेनबो में, ठीक है, रिफ्रैक्शन भी होता है रेनबो में, याद रखिएगा। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना है which is called total internal reflection. तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या इंटरनल रिफ्लेक्शन भी रेनबो में होता है। तो इसमें जो डी ऑप्शन है वही सही होगा, that is all of the above, ठीक है। Next is question number 25। इसमें कहा गया in case of refraction through a prism which one is correct relation between the different angles. तो देखिए प्रिज्म से रिलेटेड यहाँ पे आपको एक, अ, अ, रिलेशन दिया गया है, आपको बताना है कौन सा रिलेशन सही है। तो I plus E is equal to A plus D पहला दिया गया है, देखिए यही जो है ये सही है, ठीक है, यही जो है ये वाला सही है। Angle of incidence plus angle of emergence जो होता है ये angle of prism plus angle of deviation के बराबर होता है, ठीक है। बाकी जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ये टोटली गलत है, इसमें जो ए ऑप्शन है that is totally correct. Next question, question number 26 दिया गया। इसमें कहा गया when refraction takes place through an equilateral prism. अब आपको पता है रिफ्रैक्शन इक्विलेटरल प्रिज्म जब होगा, ठीक है, रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म जब होगा, which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। ए ऑप्शन दिया गया the incident ray bend towards the base but emergent ray away from the base, गलत है। सेकंड देखिए both incident ray and emergent ray bends away from the base, ये भी गलत है। थर्ड दिया गया emergent ray bends towards the base but incident ray bends, ये भी गलत है। फोर्थ दिया गया है both ray bend towards the base, बिल्कुल सही है। तो देखिए यहाँ पे आपको ये समझना है कि जब भी रिफ्रैक्शन ग्लास प्रिज्म से होगा तो याद रखिएगा जो रिफ्रैक्टेड रे होती है और साथ ही साथ जो इमर्जेंट रे होती है वो दोनों की दोनों रे बेस की तरफ बेंड होती है, जो प्रिज्म का बेस है उसकी तरफ बेंड होंगी, तो it will bend towards the base not away from the base. तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया 27 है when white light is passed through an upside down inverted prism. देखिए वाइट लाइट है और उसको कहाँ पास किया गया, एक इन्वर्टेड प्रिज्म में पास किया, तो क्या होगा, white light is obtained. Second option दिया गया है spectrum is obtained with violet colour undergoing maximum deviation, red colour undergoing minimum deviation, गलत है। Spectrum is obtained with red colour, ये भी गलत है। लाइट गेट्स ब्लॉक बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, that is white light is obtained.
लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ ये समझनी है कि अपसाइड डाउन जब दिया जाता है, इन्वर्टेड प्रिज्म जब दिया जाता है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि रिकॉम्बिनेशन वाला फिनोमेना है। अगर रिकॉम्बिनेशन वाला फिनोमेना होता तब ऑप्शन नंबर ए सही होता कि वाइट लाइट ऑब्टेन होती, लेकिन यहाँ पे कोई रिकॉम्बिनेशन की चीज़ नहीं बताई गई। यहाँ सिर्फ ये बताया गया कि इन्वर्टेड प्रिज्म रखा गया है। इन्वर्टेड प्रिज्म जब रखा जाएगा तो स्पेक्ट्रम ऑब्टेन होगा, याद रखिएगा बैंड ऑफ सेवन कलर्स ऑब्टेन होते हैं, साथ ही साथ रेड जो होगी उसमें मैक्सिमम डेविएशन होगा, ठीक है। तो अगर इन्वर्टेड प्रिज्म आप रख देंगे तो रेड में मैक्सिमम डेविएशन होने लग जाएगा और वॉयलेट में लीस्ट डेविएशन होने लग जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 में देखिए, dispersion of light takes place through a prism because. देखिए डिस्पर्जन ऑफ लाइट जो होता है प्रिज्म में वो किस वजह से होता है बताना है। तो ए ऑप्शन दिया गया है velocity of light of different colours is same in the material of prism, गलत है। सेकंड दिया गया velocity of light of different colours is different for all colours of the medium, बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होती है आपको पता होगा, जब उसको प्रिज्म में पास करेंगे तो वो अलग-अलग होती है अलग-अलग कलर्स के लिए, मतलब रेड कलर के लिए जो वेलोसिटी ऑफ लाइट होगी वो बदल जाएगी, वॉयलेट के लिए बदल जाएगी। तो इस तरीके से आपको समझना है, तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसर्शन और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, इसको भी देख लेते हैं। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन से स्टार्ट हो रहा है एसर्शन रीजनिंग, ठीक है, आठ नौ क्वेश्चन हैं। फर्स्ट में दिया गया Tyndall effect is an optical phenomena, ठीक है, टिंडल इफेक्ट क्या है? टिंडल इफेक्ट एक ऑप्टिकल फिनोमेना है। सेकंड दिया गया है tiny particles of dust disperses sunlight in it falling through foliage in a forest. देखिए यहाँ पर आपको समझना ये है कि टिंडल इफेक्ट ऑप्टिकल फिनोमेना तो है, आपको पता होगा स्कैटरिंग ऑफ लाइट से रिलेटेड है, ऑप्टिकल फिनोमेना है, बिल्कुल ठीक है। तो ए ऑप्शन तो सही है, मतलब असर्शन तो सही है। रीजन में देखिए the tiny particles of dust disperse sunlight in it falling through foliage in a forest, तो ये भी ऑप्शन जो है वो सही है। डिस्पर्स करता है या ये कह सकते हैं कि इसको स्प्रेड करता है, ठीक है, तो ये दोनों ऑप्शन जो हो जाएंगे ये सही हो जाएंगे। तो ट्वेंटी नाइन्थ, लेकिन रीज़न गलत है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए नहीं सही होगा, ऑप्शन बी पे आप सही करेंगे। इसका मतलब होता है असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, but reason is not the correct explanation of assertion. Next question, question number twenty nine देखते हैं। थोड़ी सी यहाँ पर मिस्टेक हो गई है नंबरिंग की, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ कहा गया on a clear summer night twinkling of stars is observed. Assertion में दिया गया है क्लियर समर नाइट अगर है तो उसमें ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स ऑब्जर्व करी जा सकती है, बिल्कुल सही बात है। और बी ऑप्शन दिया गया twinkling of stars is caused by dispersion of star light by atmosphere, बिल्कुल गलत है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन से होता है, डिस्पर्जन से नहीं होता है। तो इसमें क्या है, इसमें ए ऑप्शन जो है मतलब असर्शन सही है और रीज़न क्या है गलत है। जब असर्शन सही हो और रीज़न गलत हो तो आपको ऑप्शन नंबर सी पे टिक लगाना है, ठीक है, तो इसमें सी ऑप्शन आप सही करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी में दिया गया है ऑन अ मिड डे, अगर आप दोपहर की बात करें, बिल्कुल बारह बजे की बात करें, the colour of sunlight becomes white, तो क्या सनलाइट का कलर जो है ये वाइट हो जाता है? तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल हो जाता है।
No atmospheric refraction is cause due to overhead sun. और देखिए नॉर्मली क्योंकि लाइट फॉल करेगी तो कोई भी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन नहीं होगा, ठीक है, तो इसी वजह से ऐसा होता है। तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल इसमें कुछ भी गलत नहीं है, ठीक है। तो असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और रीज़न जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का, तो इसमें आप ए ऑप्शन टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें क्या कहा गया, ठीक है, इसमें कहा गया है the stars twinkle while the planet do not. तो स्टार्स ट्विंकल करते हैं, सबको पता है, प्लैनेट ट्विंकल नहीं करते, बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ पे रीज़न क्या दिया गया है, रीज़न आपको समझना, रीज़न बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Stars are much bigger in size than the planets. अब देखिए स्टार्स का साइज़ बहुत बड़ा होता है प्लैनेट से, ये बात तो सही है, लेकिन स्टार्स ट्विंकल क्यों करते हैं और प्लैनेट ट्विंकल क्यों नहीं करते, ये इसका रीज़न नहीं है। प्लैनेट ट्विंकल इसलिए नहीं करते क्योंकि प्लैनेट के पास खुद की लाइट नहीं होती और प्लैनेट बहुत पास होते हैं, तो उनका जो भी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता है, उनसे जो लाइट वापस आती है रिफ्लेक्ट होके हमारे अर्थ तक, तो वो हम लोग को मतलब अपनी पोजीशन चेंज करते हुए प्लैनेट्स दिखाई नहीं पड़ते, ठीक है। तो पहला रीज़न तो ये हो जाएगा कि ये बहुत पास होते हैं प्लैनेट्स, और दूसरा रीज़न क्या हो जाएगा कि ये क्यों नहीं ट्विंकल करते, कि इनके पास खुद की लाइट नहीं होती, they don't have their own light. तो इसमें असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, लेकिन जो रीज़न है that is not the correct explanation of assertion. तो इसमें बी ऑप्शन पे आप टिक करेंगे क्वेश्चन नंबर 31 के। 32 देखिए क्या कहा जा रहा है, the colour of sky is blue due to scattering of light. बिल्कुल सही बात है, जो कलर होता है स्काई का वो ब्लू होता है, और किस वजह से ब्लू होता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से होता है। 33 देखिए इसमें क्या कहा गया, sun appears red during sunrise and sunset. बिल्कुल सही बात है, जो सन होता है वो कैसा दिखता है, लाल दिखता है सनराइज और सनसेट के टाइम पे। रीज़न दिया गया है scattering of light is directly proportional to wavelength of light. जो स्कैटरिंग होगी लाइट की, क्या वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वेवलेंथ ऑफ लाइट की, तो ये आंसर गलत है। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी उसकी स्कैटरिंग कम होगी। तो इसमें ए ऑप्शन जो है वो तो सही है, लेकिन बी ऑप्शन जो है मतलब जो रीज़न है वो गलत है। तो जब ऐसा कभी आपको मिले कि असर्शन सही हो और रीज़न गलत हो तो आप ऑप्शन सी पे टिक लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इसका अगर रीज़न पूछा जाए कि सन, सनराइज़ और सनसेट के टाइम पे रेड क्यों दिखता है, तो यहाँ पे स्कैटरिंग ही फिनोमेना चलेगा, लेकिन आपको ये समझना है कि रेड कलर की जो लाइट होती है उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, और वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी तो उसकी स्कैटरिंग सबसे कम होगी, और सनराइज़ और सनसेट के टाइम पे जो सन होता है उसकी लाइट को सबसे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करनी होती है, और वही लाइट पहुंच पाती है हम तक जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी, जिसकी स्कैटरिंग सबसे कम होगी। तो ये इंपॉर्टेंट रीज़न है जो आपको समझना है। क्वेश्चन नंबर 34 देख लीजिए, असर्शन दिया गया red light is used in danger signal, बिल्कुल सही बात है। रीज़न दिया गया scattering of red light is more as its wavelength is more, ये गलत है। तो इसमें फिर से वही हो जाएगा कि असर्शन सही है लेकिन रीज़न गलत है। इसका उल्टा होना चाहिए कि scattering of red light is least होना चाहिए as its wavelength is more. तो इसमें ए सही है और आर गलत है, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question, question number 35 देखिए, कुछ ही क्वेश्चंस बच रहे हैं, दो ही क्वेश्चन बच रहे हैं वैसे।
When light enters the earth atmosphere it suffers multiple refractions. देखिए जब लाइट एंटर करेगी अर्थ एटमॉस्फेयर को तो ये कई सारे रिफ्रैक्शन सफ़र करती है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन सफ़र करेगी। Cold air of atmosphere is responsible for it. तो देखिए कोल्ड एयर जो होती है एटमॉस्फेयर की वो रिस्पॉन्सिबल होती है, बिल्कुल सही है, गलत नहीं है, ठीक है। तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन जो होगा वो कोल्ड एयर की वजह से होगा, जो पार्टिकल्स प्रेजेंट है उनकी वजह से होगा, बहुत सारे इसके रीज़न होते हैं। तो सिर्फ ये तो नहीं है, लेकिन बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन फ़िलहाल हम लोग इसमें यही मान के चलेंगे कि ए भी सही है, असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और रीज़न जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का, क्योंकि पता है आपको कि जैसे जैसे आप लोग ऊपर जाएंगे यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है, जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाते हैं टेम्परेचर कम होता चला जाता है, ठीक है। तो कोल्ड एयर कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि कोल्ड एयर की जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होती है वो ज़्यादा होती है। तो असर्शन सही हो गया, रीज़न भी सही हो गया, और जो रीज़न है that is the correct explanation of assertion. तो इसमें ए ऑप्शन पे आप टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कहा गया apparent sunrise and sunset is due to refraction of light by earth atmosphere. बिल्कुल सही बात है, एपरेंट सनराइज हो या एपरेंट सनसेट हो, ठीक है, सनराइज और सनसेट आपने देखा होगा। ये अगर देखें आप तो इसमें जो सन होता है वो दो मिनट पहले तक दिखता रहता है और दो मिनट बाद तक दिखता रहता है और दो मिनट पहले से दिखने लग जाता है। सनराइज़ के टाइम में दो मिनट पहले से दिखने लग जाएगा और अगर सनसेट देखेंगे उसके टाइम पर दो मिनट बाद तक दिखता रहता है। इसकी वजह से होता क्या है कि एपरेंट डे जो होता है पूरा दिन दो दो मिनट इधर बढ़ गया, दो मिनट उधर बढ़ गया, तो टोटल चार मिनट बढ़ जाता है पूरा दिन, ठीक है, एपरेंट डे जिसको कहते हैं। दोनों ऑप्शन सही हैं, ठीक है, दोनों ऑप्शन में से कोई भी ऑप्शन गलत नहीं कहेंगे, ठीक है। तो एपरेंट जो रीज़न है वो भी सही है, रीज़न तो बेटा सही है, लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए असर्शन सही है, रीज़न सही है, लेकिन रीज़न में एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया है स्टेटमेंट वन का, मतलब असर्शन का। तो जो यहाँ पे होना चाहिए वो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होना चाहिए। थोड़ा सा इन लोगों ने ऐसे कर दिया है कि असर्शन में ही एक्सप्लेनेशन भी दे दिया है, तो हम लोग ये समझ के चलेंगे कि असर्शन जो बात है ये बिल्कुल सही है, रीज़न जो बात है बिल्कुल सही है, दोनों, लेकिन ये नहीं कह सकते कि reason is the correct explanation of assertion, क्योंकि रीज़न खुद एक अलग फिनोमेना है, मतलब रीज़न खुद एक्सप्लेनेशन नहीं है, रीज़न खुद एक असर्शन है एक तरीके से, ठीक है। तो इसमें रीज़न भी सही है, असर्शन भी सही है, लेकिन as reason is not the correct explanation of assertion, तो इसमें बी ऑप्शन आप टिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसी क्वेश्चन में अगर थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट किया जाए तो इसको अगर असर्शन की जगह कर देते, apparent day increases by four minute, अगर ये असर्शन हो जाता और ये रीज़न हो जाता, जो असर्शन दिया है अगर ये रीज़न हो जाता, तो दोनों स्टेटमेंट सही भी हो जाते और जो रीज़न होता है ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी हो जाता है असर्शन का, ठीक है। तो चलिए आप लोग क्वेश्चन को अपने हिसाब से देखिएगा, जो क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है, तो उस हिसाब से हम लोग ये जो चैप्टर है इसके तीन वीडियोस बना चुके हैं, एक्सप्लेनेशन के भी वीडियोस प्रोवाइड कर दिए गए हैं, प्लेलिस्ट में आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे देख सकते हैं, human and the colourful world का पूरा प्लेलिस्ट प्रोवाइड कर दी गई है। तो बाकी के एमसीक्यूज़ के लिए, बाकी के एक्सप्लेनेशन के लिए आप लोग प्लेलिस्ट फॉलो करते रहिए और चैनल से जुड़े रहिए। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही रखेंगे। Thank you very much, good bye, जय हिंद।